कि दोस्तो तो हमसे झूड़ेंके लिए सब्सक्राइब करें हमारे चनल को और हमारे नियमित अपडेट्स पाने के लिए प्रेश करें बडन को जिससे आपको मारे सभी नियमित अपडेट्स मिलते रहें विल्कुल मुफ्त में जै मातादी दोस्तों आपका हमारे चैनल में हार्दिक स्वागत है आज कल हर कोई सफलता पाने के लिए काफी मेहनत करता है लेकिन कई बार बहुत जादा मेहनत करने के बाद भी सफलता नहीं मिल पाती है और कई बार भागे इतना प्रबल होता है कि सफलता अपने आप ही मिलने लगती है सभी लोगों के साथ ऐसा होता है कि जब उनका भागे अच्छा नहीं चल रहा होता है या उनका समय खराब होता है तब वे पूरा दिन या तो परेशान रहते हैं या किसी बेकार की ही उलजन में ही पूरा दिन उलजा रहते हैं वे चाह कर भी उस उलजन से बाहर नहीं निकल पाते हैं और जब समय अच्छा चल रहा होता है तब सभी कुछ अपने आप अच्छा होता रहता है और आप सुक का अनुभव भी करते हैं लेकिन दोस्तों सभी की अंतरात्मा में एक खासियत होती है कि वैं आने वाले समय या फिर होने वाले कारे की सफलता को पहले ही भाप लेती है हर व्यक्ति के अंतरमन और अंतरात्मा में इन चीजों को पहचान लेती है ऐसी खासियत होती है आपकी अंतरात्मा में और यह हर व्यक्ति की अंतरात्मा में ऐसी खासियत होती है ऐसा आपने काफी बार खुद भी महसूस किया होगा लेकिन सही से पता ना हो पाने के कारण आप इन बातों पे ध्यान ही नहीं दे पाते हैं जब भी आप किसी खराब या गलत रास्ते से गुजरते हैं या गलत लोगों के साथ बैठते हैं, जहां पर आपको परिशानी हो सकती है, वहां खुद ही आपके मन में विचार आने लगते हैं. यही खासियत होती है एक हर व्यक्ति की अंतरात्मा में कि वे आने वाले समय को पहले ही भाप लेती है लेकिन जो लोग भगवान से जुड़े हुए होते हैं या धार्मिक काम जादा करते हैं वही लोग इन संकेतों को या फिर होने वाली बातों को सही से समझ कर उन परेशानियों से बच निकलते हैं क्योंकि उनकी अंतरात्मा ज़्यादा मजबूत होती है और वे आने वाली चीजों को या होने वाली बातों को पैचान कर भाप कर उन परेशानियों को बचा लेते हैं, उनसे पच निकलते हैं। भगवान ने हर व्यक्ति के अंदर ऐसी खासियत डाली होती है कि वे आने वाली परेशानी को पहले ही भाप लेता है लेकिन जो लोग भगवान से ज़्यादा जुड़े होते हैं वही इन चीजों को सही से समझ पाते हैं और इन बातों का फायदा भी उठा पाते हैं। अगर आप भगवान से ज़्यादा जोड़े होते हैं धार्मिक कार्य ज़्यादा करते हैं तो आपको इन परेशानियों के बारे में स्रटीक पता चल जाता है या फिर गलत लोगों के बारे में भी पता चल जाता है जिससे आप उन आने वाली परेशानियों से बच जाते है इन संकेत का जीवन में भविशे पर बहुत ही गहरा संबंध होता है ठीक इसी प्रकार सपनों का भी भविशे पर बहुत गहरा संबंध होता है आपको जो भी सपने दिखाई देते हैं या कुछ बाते आपको महसूस होती हैं उनका जरूर ही आपके भविशे से संबंध होता ह इसलिए आपने काफी बार खुद इस बात को महसूस किया होगा कि आपके साथ कुछ भी होता है या आप कहीं किसी चगह जाते हैं तब आपको लगता है कि यह सब चीजे आप पहले ही देख चुके हैं या यहां इस चगह पहले आ चुके हैं ऐसा सपने में दिखाई देने से होता है लेकिन दोस्तों आप उन सपनों को देख कर महसूस करके भूल जाते हैं और जब यह चीजे आपके साथ होती हैं तब आपको लगता है कि यह चीजे आप पहले देख चुके हैं सपने में देखी हुई हर चीज भविशे की और इशारा करती है और ये सब चीजें बेकार या फालतु बिल्कुल भी नहीं होती है जो भी सपने आपको दिखाई देते हैं उनका जरूर ही आपके भविशे से सम्मंद होता है हो सकता है आपको अपने भविशे में होने वाले चीजों के संकेत मिलते हैं, सपनों में मिलते हैं, बिल्कुल सही से नहीं दिखते हैं, कुछ इशारों की वजह से मिलते हैं, या कुछ चीजे ऐसी दिखाई देती हैं, जो आपके भविशे की और इशारा करती हैं, कुछ भी और चीज़े दिखाई देती है क्योंकि हर चीज का कुछ ना कुछं मतलब होता है, जो भी चीज़े सपने में दिखाई देती हैं, उनका एक अलग ही मैत्व होता है, और अगर आप इन सपनों को समझ जाते हैं, तो आपको अपने कारे में सफलता के लिए संकेत मिल जाते हैं, आने वाली परेशानी के बारे में पता चल जाता है, और आपको उस समय में संभल कर रहना है, या फिर उस समय का भरपूर फायदा उठाना है, यह भी पता चल जाता ह लेकिन काफी लोग इन सपनों को देखकर याद ही नहीं रख पाते हैं, सुबह उठते ही इन चीजों को भूल जाते हैं, तो उनका देखा हुआ सब बेकार हो जाता है, जिससे वह फायदा ही नहीं उठा पाते हैं, अगर आप धार्मिकारे से ज़्यादा जूड़े रहते हैं तो वह चीजे आपको बिलकुल याद रहती हैं, आपके सपने आपके भविश्य पर बहुत ही जादा गहरा संबंद बनाए रखते हैं, खीक वैसे ही जैसे अगर आपको सपने में दिखाई देता है, कोई गार्डन या फिर भैता हुआ पानी, कोई नदी आपको दिखती है जिसका बहाव तेज है, कोई जरना दिखाई देता है, कोई सुंदर पार्क दिखाई देता है, या फिर उलू दिखाई देता है, तो ऐसे में दोस्तों आपको उस समय का भरपूर फायदा उठाना चाहिए, जितने भी कारे आप करना चाहते हैं, आपको वै उस समय में पू तो ऐसे में आपको इन सपनों का फायदा उठाना चाहिए अकसर जब भी आप अपने घर से बाहर निकलते हैं सुबह सुबह काफी लोग बाहर निकलते हैं तो अचानक से बहुत सी चीजों पर नजर पड़ती है लेकिन काफी लोग पता नहों पाने की कारण उन चीजों पर अगर आप खर से निकलते हैं और आपको अचानक से कोई भी सफाई कर्मी जाडू लगाता हुआ दिखता है या साफ सफाई करता हुआ दिखता है तो आपको समझ लेना चाहिए दोस्तों कि मा लक्षमी आप पर महरबान है और आपको इस समय का भरपूर फैदा उठाना चाहि हैं अगर आपको अपने सपने में दिखाई देता है कि आपके दात तूट गए हैं आपके दातों में दर्ध हो रहा है बाल जड़ रहे हैं तो यह चीजे दर्शाती हैं दोस्तों दुख को यानि कि आपको अपमान का सामना करना पढ़ सकता है तो ऐसे में दोस्तों आपको इस इस्थिति में किस परकार इन चीजों से बचना है इसका आपको फ़ादा उठाना चाहिए क्योंकि यह चीजे आपको दर्शा चुकी हैं कि आपको आने वाले समय में दुख्का सामना करना पड़ सकता है, तो उसी परकार इन चीजों को देख कर समझ कर आप उन चीजों को संभाल सकते हैं अगर आपको अपने सपने में गन्ने का खेट दिखाई देता है गन्ना दिखाई देता है जावलों का खेट दिखाई देता है या फिर कमल का फूल दिखाई देता है तो यह समय दोस्तों काफी शुब समय होता है और इस इस समय में आपको भरपूर फायदा इसका उठाना चाहिए क्योंकि यह समय दर्शाता है कि आपका शुक्र ग्रह काफी मजबूत हो गया है और आपको प्यार संबंधित मामलों में इसका फायदा उठाना चाहिए धन संबंधित मामलों में इसका फायदा उठाना चाहिए कि यह चीज़े आपके घ्रह मजबूत की और इशारा करती हैं इन सपनों को देखने से धन प्राप्ति के नए नए योग खुलते हैं और शुकर घ्रह काफी मजबूत दर्शाता है जब भी आप सोकर उठते हैं या उठने वाले होते हैं तो अगर आपको मंदिर की घंटी या आपको उठते ही दूद दिखाई देता है या दही का बरतन दिखाई देता है बरा हुआ बरतन दिखाई देता है तो यह इशारा करता है आपके धन प्राप्ति के योग की तरफ इन चीजों को सुबह सुबह देखने से धन प्राप्ति के नए नए योग बनते हैं अगर आ आप कहीं यात्रा पर जा रहे हैं, किसी बहुत ही महतपुन कारे के लिए निकल रहे हैं और आपको रास्ते में बंदर, कुटा दिखाई देता है या फिर सांप दिखाई देता है, तो दोस्तों आपको समझ लेना चाहिए कि आपकी यात्रा सफल होने वाली है और जिस भी कार के लिए आप निकल रहे हैं वह जरूर ही पूरा होने वाला है, अगर आपको अपने सपने में नारियल, मोर, हंस या फिर फूल दिखाई देते हैं, तो यह समय भी काफी अच्छा माना जाता है दोस्तों, यह काफी शुब संकेत माने जाते हैं, यह आपको कारे सिद्धी के दिखाई देते हैं, क्योंकि इस समय में पित्र आपसे संपर करने की कोशिश करते हैं, तो अगर आपको सपने में डर लगता है, या फिर साप दिखाई देता है, साप आपको काटता हुआ दिखाई देता है, डरावनी चीजें आपके सपने में आती है, या फिर कोई भी हि ये दोस्तों कि पित्र आपसे प्रसन नहीं है, ऐसे में दोस्तों आपको एक लोटे में जल रखकर अपने पास सोना चाहिए, पीतल का लोटा आप अपने पास रखके सोया करें, उसमें जल भरके आपको ढखकर यह सोना है, और यह जल आपको सुबह उठते ही किसी भी पोदे में डाल देना है ऐसा करने से वह डरावने सपने नहीं आते हैं और आपके पित्र आप पर प्रसन होते हैं इसमें अपने सिराने आप कोई भी लोटा रख सकते हैं लेकिन ध्यान रखना है दोस्तों कोई भी लोटा आप रखें तो आपको यह ढग कर ही रखना है और सुबह उ सपने में मंदिर दिखाई देता है या फिर भगवान दिखाई देते हैं तो यह सपने दोस्तों काफी शुब होते हैं मंदिर से जुड़ी हुई कोई भी चीज आपको दिखाई देती है या फिर हिंसक जानवर को छोड़ कर कोई भी जानवर आपको दिखाई देता है जैसे क काय, मोर, बंदर आपको दिखाई देते हैं तो यह काफी शुब होते हैं और यह दर्शाते हैं कि आपका कारे जल्दी ही पूरा होने वाला है और चिस भी चीज में आप फसे हुए हैं उसमें जल्दी ही बाहर निकलने वाले हैं आपके सभी काम पूरे होने वाले हैं और आप अगर आपको अपने सपने में कोई भी पक्षी दिखाई देता है, कववा, चिडिया, कबूतर, कुछ भी दिखाई देता है, तो आपको दोस्तों समझ लेना चाहिए कि आपका कार्य सिद्ध हो सकता है, लेकिन आपको चिडिया को दाना डालना चाहिए, पक्षियों को दाना खिलाना चाहिए, ऐसा करने से जल्दी ही आपका कार्य सिध होता है पूरा होता है और आपकी मनोकामना भी पूरी होती है, ऐसे ही कुछ सपने होते हैं जो आपको आने वाले भविश्य के बारे में बता देते हैं अगर आप इनको ठीक से समझ लेते हैं तो आप अपने भविश्य के बारे में जान जाते हैं और आने वाली परेशानियों से बच जाते हैं अगर आपको कुछ सपने दिखाई देते हैं तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं हम आपकी साहता करने का प्रयास करेंगे आशा करता हूँ आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले और सब्सक्राइब बटन के पास बैल बटन दबाना ना बूले जिससे आपको हमारी सबी जानकारी हैं सबसे पहले मिल सकें हमारा वीडियो आप लाइक और अपने मित्रों के साथ भी शेयर करना ना बुलें जिससे आपके मित्र भी जानकारी प्राप्त करके अपने जीवन में फायदा उठा सकें धन्यवाद दोस्तों